नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Sandhyaa's kitchen में। तो ये आम का ना कूचा है मतलब आम का अचार है, बिना मसाले का इंस्टेंट तैयार होने वाला अचार है। तो ये देखिए, इसके लिए मैंने एक किलो आम को ना छील लिया, इसको मैं बड़ा मोटे वाले कद्दूकस से ना कद्दूकस कर लूँगी, ग्रेट कर लूँगी। और इसके बाद फिर हम इसको ना थोड़ी देर के लिए पंखे की हवा में सूखने देंगे। हम आम का अचार बनाते हैं तो उसको टाइम लगता है सूखने में, थोड़ा ना मतलब तैयार होने में हमें थोड़ा टाइम चाहिए होता है। अगर नॉर्मली बना रहे हैं ढंग से तो आप इसको समझिए कि दस दिन तो चाहिए आम के अचार को पकने के लिए, पर ये आपका तुरंत तैयार हो जाता है। अगले दिन से ही आप इसे बहुत खा सकते हैं। पराठों के साथ बहुत टेस्टी लगता है और इसमें ना बहुत मसाला भी नहीं होता, बहुत अच्छा लगता है। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा। तो देखिए, इसके लिए ना कुछ नहीं करना है, इसमें सिंपल मसाले डलते हैं। मैं इसमें हल्दी डाल रही हूँ, लगभग एक टीस्पून के करीब हल्दी डाल रही हूँ। और इसके बाद फिर मैंने इसमें लाल मिर्च डालूँगी, अजवाइन और सरसों का तेल। तो कद्दूकस करके ना मैंने इसको आम को थोड़ी देर पंखे में सुखा लिया था, इसमें से थोड़ा सा मॉइस्चर अलग हो जाए, पानी अलग, क्योंकि काफ़ी गीला गीला हो जाता है जब कद्दूकस करते हैं। तो इसको थोड़ी देर पंखे में सुखा लीजिए। अगर धूप है तो आप आधे घंटे के लिए धूप में रख दीजिए, ज़्यादा नहीं सुखाना जिससे ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। तो अब इसमें हम लाल मिर्च डालेंगे, तो ये भी मैं एक टीस्पून के करीब डाल रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज़ इतना सफिशेंट है इसके लिए। देखिए बहुत बढ़िया ही है। इसके बाद नमक और सरसों का तेल, उसके बाद इसको मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करके आप इसको किसी भी जार में, कंटेनर में भर के रख दीजिए और आप इसको बस रात भर रखेंगे ना, थोड़ी देर धूप में, अगले दिन से इसे खाएंगे। ऑयल इतना ही डालना है कि इसमें अच्छी तरीके से मसाला मिल जाए, बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं लग चाहिए होता है इसके लिए। और ये बहुत जल्दी तैयार होता है, फटाफट बनने वाला अचार है और बहुत टेस्टी भी लगता है। पराठे के साथ खाइए या फिर डिनर में, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। मैंने इसे बहुत बार बनाया है और खिलाया है, तो ये हमेशा इसके रिव्यू अच्छे ही आए हैं, बहुत बढ़िया, क्योंकि बहुत जल्दी बनकर तैयार होता है और टाइम नहीं लगता और अचार का फ्लेवर हो जाता है। नॉर्मली अचार बनाने में मेहनत भी ज़्यादा लगती है और टाइम भी लगता है। तो जो अचार अपने यहाँ खुद नहीं बनाते हैं, अचार अक्सर क्या होता है ना, घर के बड़े लोग ही बनाते हैं, जैसे दादी नानी, तो जो आप नहीं बनाते और जो बनाना चाहते हैं कि हाँ हमें भी अचार बनाना है इंस्टेंट, तो आप इस तरीके से आप आम को बनाकर ज़रूर तैयार कर सकते हैं और इसे आप पराठों के साथ खाइए, सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगता है। तो देखिए मेरा अचार बनकर तैयार हो गया। इसको मैं अब जार में बंद करके और इसको मैं आज बस पूरे दिन धूप में रख दूँगी, कल से इसे खाइए। आप इसे अभी भी खाएंगे ना तो भी ये बहुत अच्छा लगेगा खाने में। बस थोड़ा सा ये कल कल में बहुत थोड़ा सा और गल जाएगा, उसके बाद ये रेडी है खाने के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है और आप मेरे चैनल पर चैनल पर नए हैं, पहली बार विज़िट किया है, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, कमेंट करिए और बताइए कि आप इसे क्या कहना चाहते हैं, इसका क्या नाम देना चाहते हैं। हम मैं तो इसको आम को कूचा बोलती हूँ। इंस्टेंट बनने वाला बहुत अचार आम का और बिना मसाले का बहुत ही टेस्टी अचार। तो इसी तरीके से नई अच्छी सिंपल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बने रहिए मेरे चैनल के साथ और इसे ज़रूर शेयर करिए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो देखिए कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है ना और देखने में भी इतना अच्छा लग रहा है और खाने में ही उतना ही टेस्टी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.